आपका स्वागात है तो आज मैंने कीचन के लिए कोई डिसेस नहीं बना रही हूँ मैं कीचन के लिए बहुत ही अच्छा एक सामान मंगाई हूँ जो मैंने सोचे आप लोग को दिखा दूँ तो सबसे पहले इसको खोल लेते हैं यह मैंने इमेजोन से मंगाया है तो यह देख सेकते हैं तो यह देखें तो इसलेक इसमें दो तीन सामान है तो यह देखें अब इसका खोलाए है ये देखे, दो समान हमारा कीचन का है, तो ये मैंने फिरीज के लिए मंगाया है, ये रेखे, फिरीज के लिए बॉक्से मंगाया है, हमने ये रेखे, इस तरह का है, रहेगा, तो ये देखे, इस तरह का बॉक्स रहता है, तो ये देखे, इस तरह ये बॉक्स है, और इसके अंदर ये रहता है, जाली जैसा रहेगा, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, जाली रख सकते हैं, और इसका ये धक्कन हो गया, को आंगे देखें डखकन इस तरह को आप इसमें इसमें रुख़ने ना देखने में सुंतर लगे면 को इसमें अपरonzव किचन के लिए मैंने मंगाया है और बहुत ही अच्छा है मैंने और दो तीन आइटम मंगाया तो मैं उसका भी बॉक्सिंग करूंगी क्यूंकि अभी ये दो समान ही आया है आज तो ये देखे ये हमारा कप स्टेंड है ये देखे किस तरह कप इसमें आप स्टेंड कर सकते हैं ये देखे इस तरह मैं आपको कप टांक के भी दिखाती हूं कि किस तरह इसका उपियो करना है तो ये देखे हमने जो डिबब मंगाया था फिर इसके लिए मैंने सारा सामान इसमें भर दिया है और देखे कितना अच्छा ये सामान इसमें आप रख सकते हैं स्टोरेज करके सब्जी कोई भी खड़ाब नहीं होगा इस तरह आप रखेंगे ना इस तरह मैंने सारे में पीछा सउने सामाज पत्तानो ही अब भएक रख सकते तो बहुत ही अच्छा है स्टोरेज है करने के लिए कि यदे आप इस तरह से युद्य़क्र, इस तरह रह आप मंगा सकते हैं से अच्छा लगता है तो यह देखिए इस तरह फ्रीज में हम लों रख देंगे तो यह देखिए इस तरह स्टेंड में इस तरह कप को डाल देंगे इससे क्या होगा आपका जगह भी कम लेगा और बहुत अच्छा चीज है ये तो यह देखिए इस तरह यह कुछ लगेगा आप चाहेंगे तो और भी इसमें आ जाएगा क्योंकि देखिए चेक का सेट था तो यह देखिए दो खाली भी रह गया तो इसमें आठ कप अपका आ जाएगा और देखने में भी सुन्दर लगता है तो मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक सिस्क्राइब जरूर करें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थेंक्यू टेक किर बाई